नमस्कार फ्रेंड्स, अगर आप gardening में नए हैं या फिर आप जब भी पौधे लगाते हैं आपके पौधे ख़राब हो जाते हैं, तो वो कौन सी इम्पोर्टेंट बातें हैं जो एक गार्डनर के लिए जानना बहुत ही ज़रूरी है, वही सब आज हम इस video में बातें करेंगे। शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूँ कि मैं या कोई भी आपको जितना भी सिखा दे, आप अपने एक्सपीरियंस से जो सीखेंगे वही सबसे बेस्ट होता है। आपको ये जानकारियाँ देने का मकसद सिर्फ इतना है कि आपको पहले से पता होगा कि आपको क्या करना है और क्या नहीं करना। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला है sunlight. हर पौधों की sunlight की ज़रूरत अलग-अलग होती है। नॉर्मली तीन तरह की ज़रूरतें होती हैं। कुछ पौधे शेड लविंग होते हैं, जिन्हें ज़्यादातर इंडोर में भी लगाया जाता है। इन्हें ऐसी जगह लगाया जाता है जहां इन्हें हल्की-हल्की ही धूप लगे। इन्हें बालकनीज या फिर आंगन वगैरह में रखना ज़्यादा अच्छा होता है, जहां इन्हें हल्की-हल्की धूप मिलती है और ये अच्छे से चलते हैं, क्योंकि तेज़ धूप में ये ख़राब हो जाते हैं। इसके बाद आते हैं सेमी शेड पौधे, जिन्हें सुबह के तीन चार घंटे या पाँच घंटे की धूप की ज़रूरत होती है। इन्हें दोपहर की तेज़ धूप की बिल्कुल ज़रूरत नहीं होती, ये तेज़ धूप में ख़राब होने लगते हैं। इसलिए इन्हें ऐसी जगह रखना चाहिए जहां इन्हें केवल सुबह की ही धूप लगे, तब ये अच्छे से चलते हैं। इसके बाद आते हैं फुल डे sunlight वाले पौधे। मई और जून की तपती गर्मी छोड़कर बाकी दिन इन्हें फुल डे sunlight की ज़रूरत होती है, तभी ये अच्छे से चलते हैं और फूल भी देते हैं। मई और जून के समय इन्हें सुबह के छः सात घंटे की धूप लग जाती है तो भी ये अच्छे से चलते हैं। मई जून की तपती गर्मी में पौधों के लिए अगर ग्रीन नेट लगा लें तो अच्छा रहेगा। जिस तरह से अलग-अलग पौधों की तीन तरीके से धूप की रिक्वायरमेंट है, उसी तरीके से पानी की रिक्वायरमेंट भी तीन तरीके की ही होती है। जैसे कैक्टस, सक्लेंट, एडेनियम और कई सारे ऐसे पौधे जिन्हें तीन से चार दिनों में पानी की ज़रूरत होती है। अगर एक दो दिन इनकी मिट्टी सूखी भी रहे तो भी पौधे बिल्कुल ठीक रहते हैं। इसके बाद आते हैं कुछ ऐसे पौधे जिनकी मिट्टी में हमेशा हल्का सा मॉइस्चर बना रहना चाहिए। अगर इनमें थोड़ा ज़्यादा पानी हो जाता है या मिट्टी ड्राई हो जाती है तो दोनों ही कंडीशन में पौधे ठीक नहीं रहते हैं। तो आप इन पौधों की जानकारी ज़रूर रखें जिनकी मिट्टी में सिर्फ हल्के मॉइस्चर की ज़रूरत होती है, तभी इनकी ग्रोथ, इनकी लीव्स सभी कुछ अच्छे रहते हैं। अब बारी आती है उन पौधों की जिन्हें हर रोज़ पानी की ज़रूरत होती है। इन्हें हर रोज़ थोड़ा पानी देना चाहिए।
इन पौधों को इतने पानी की ज़रूरत होती है कि पूरे दिन इनकी मिट्टी में नमी बनी रहे, पर ओवर watering किसी भी पौधे को पसंद नहीं है। इसलिए इस बात का ज़रूर ध्यान रखें कि किसी भी पौधे में बिल्कुल भी ओवर watering ना होने पाए। इसके लिए बहुत ज़रूरी है कि आपके पॉट या कंटेनर में ड्रेनेज होल अच्छी तरह से बना हो। तीसरे टॉपिक में हम बात करते हैं pots की। तो ऐसे पौधे जिनकी पानी की रिक्वायरमेंट कम होती है, अगर आप उन्हें मिट्टी के पॉट में लगाते हैं तो ये उनके लिए सबसे बेस्ट होता है, क्योंकि मिट्टी के pots में एयर चारों तरफ से बना रहता है, जिससे मिट्टी जल्दी सूख जाती है और इनमें ओवर watering होने की प्रॉब्लम नहीं होती। ऐसे पौधे जिन्हें नमी की ज़रूरत होती है या आप रोज़ उन्हें पानी दे सकते हैं, आप इन पौधों को प्लास्टिक के कंटेनर वगैरह में लगा सकते हैं। सबसे बड़ी बात मैं आपको बता दूं, पानी आपको देना है। आपके पास जो भी पॉट अवेलेबल हो उसमें पौधे को लगा लें और मिट्टी को चेक करके ही पानी दें। जिस पौधे की मिट्टी जैसी रखनी है इस हिसाब से आपको पानी देना है। जिसकी मिट्टी नम रखनी है उसे नम रखें, जिसकी ड्राई रखनी है उसे ड्राई रखें। हरे भरे पौधों पर पानी ऊपर से स्प्रिंकल करके दें, इनके लिए बहुत ही अच्छा रहता है। इस video के पार्ट टू में हम सॉइल और फर्टिलाइज़र वगैरह के बारे में बात करेंगे, क्योंकि video काफ़ी बड़ा हो रहा है। Thank you friends, मिलेंगे अगले video में।